बिस्मिल्लाइ रामान रहीम, मुस्रम नाजरेन, अस्सलाम अलेकुम, मेरी आज की सची कहानी, हजरत मगदूम अली हचवेरी, अलमारू, गांजबक्ष, रामतुला अलेश, आपका इसमे जरामी मबारक अली, वालिद माजद का नाम अस्मान, और दादा का इसम गरामी अली था, हजरत मगदूम अली हचवेरी, नजीब उस्तरफएन सेयद थे, आपका दिलतले नजब, चंद वास्टों से, सेयदना हजरत इमाम हसन, रजी आल्लाह अनु सेचा मिलता है, गजनी के एक करिया जिसका नाम हजवेर था, में चार सो हिटरी में पैदा हुए, और इसी निद्बत से आपको हजवेरी कहते हैं, आपका खानदान गजनी के ममताथ खानदानों में थे था, इस खानदान में बहुत से अलमा, फुजला और रुवानी बजीरत रखने वाले लोग पैदा हुए, खुदाप की वालदा माईदा, बड़ी नेक नफ्स, इबादत गुजार और सहभे इल्म खातून थे, तरत आली हजवेरी थे, जिस माहल में आख खुली, वो नियाएत पाकीजा और रुवानियत स मामूर था, हर तरफ इल्म का जिक्र और मारपस का चर्चा था, जिस कुद्सी नफ्स माक या घोश में आप परवान चड़े, उसकी जबान जिक्र इलाई में मसरूफ और दिल चलवाए हक से सरशार रहता था, आपके असाता में शेख अबुलकासम गुरगानी रहमतुलाल अबुल अबास अश्कावनी रहमतुलाले, अबुल अबास बिन कसाब रहमतुलाले, खाज़ा अबु आपु आमद मुजफर रहमतुलाले से, प्रत मगदूम अली हजवेरी घजनी के मुख्तलिफ मतारस में तालीम हासिल करने के बाद अपने वत्तं से निकले, और मजीद तालीम के लिए मुख्तलिफ जियार वलायात का सफर इख्तियार किया, इस दोरान सफर में आपकी मुलाकात हदर शेख अबुल फदल मुहम्मद बिन कुतली रहमतुलाले से हुई, आप इलाका शाम के रहने वाले थे, अपने जमाने के जैयत, आलिम और रुहानी पेशवा थे, और तरीक जुनेथिया में बहत थे, अज़रत अली अजवेरी रहमतुलाले उनके इल्म फदल और जो जो सक्वा से बेहत मतासर हुए, और अपना हाथ उनके हाथ में दे दिया, अबके मुर्शित ने खाती तवी इलम रपाई, और जमिश को बानियाल के दर्मयान, पह एक गाउ में जिसका नाम बैसुल जिन है इंसकाल फरमाया, आपकी वफात 453 हिजरी में हुई, आपके इंसकाल के बाद हजरत मखदूम अली हजवेरी रहमतुलाले आपके पास थे, हजरत अली हजवेरी रहमतुलाले ने दो निकाह किये, पहली शादी इप्तजाय जवानी में हुई, मगर वो अफिवा जल्दी वफात पा गई, इसके इंसकाल के बाद आपने ग्यारा साल तक तजरुत की जिन्दगी बसर की, ग्यारा साल के बाद वालदैन के इसरार से दूसरा निकाह किया, मगर ऐसा मालूम होता है, कि आप मताहल जिन्दगी को पसंद नहीं करत थे और दोनों शादियां आपने अपने वालदैन के होकम की तामील में के थे, हदरत मगदूम अली जिन्दगी का बेटता रिसा सेरो सफर में गुदरा, ये सफर आपने दो मकसदों के लिए इक्तियार किये, पहला मकसद तालीम में और दूसरा मकसद तबली जी था, इस से सेरो सफर के तौरान में आप एरान और रिराक, शाम तुर्की, अरब, मावरा नार, अजरवायजर, खरास्तान, तिबरिस्तान, कोईस्तान, कि रमान, खुद्सिद्टान और हिंदूस्तान के सेक्रों मकामात से गुद्रे और बड़े-बड़े जिन्दों, मुद्रियां की सोबसे मुस्तफित हुए इस दफ़ा आप इलाका शाम में सफर करते हुए हदरत बिलार रजी अल्ला के रोजा पर पहुँचे जगा पर आँख लागे तो आपने अपने आपको मक्का मौदमा में देखा इतने में सरकार दौालम सल्ला लाह लाहिव सल्म बनी शीवा के दर्वादे पर तश्रीफ फर्मा हुए उस वक्त एक संरसीता शाक्त को इस तरह बगल में लिए हुए थे जैसे कोई किसी बच्चे को लिए होता है मैं परते मुहबद से बेकरार होकर आपकी तरफ तोड़ा और आपके पाय मुबारक को बोसा दिया मैं बड़ा हिरान था कि यह जहीव शक्त कौन है कि हज़ूर सल्ला लाह लाह लेव सल्म ने कुवत बातनी से मेरे स्टजाब का हाल मालूम किया मुझे मुझे मुगाजब करके फर्माया कि यह समारी इमामैं, इमाम अबु लुझा इस से मुझे रामतुला अलाए इस से मुझे यह बात मालूम होई कि हज़ूर सब्साथ इमाम अभु लुझा का दुमार उन लोगों में से है जिनके हुसाब शरा के पैम रहने वाले एहकाम की तरह पैम を जायम है हज़रत स्याद अली अजवेरी रामसुलाले ने अलूम जाहरी वातनी में जो कमाल हासिल किया था और आलम इसलाम के अलमा, हुकमा और बज़रगान दीन की सोबह से जो कस्ब फैद हासिल किया था अब वक्त आ गिया था कि उसे खलक खुदा को इस्तफादा करने का मौका दिय आज़ाए तुनाचे आप मुर्शिद हजरत अबूलफदल बिन अज़न गतली रामतुलाले के हुकम से लाहूर रवान हुए और जहां आकर रुज्द और रिज्द का फरीदा अंजाम दिया हजरत अली हजवेरी के मुर्शिद भाई हजरत अबूलफदल बिन अज़न गतली के एक और मुरीद हजरत शाह हुसान ज़न जानी रामतुलाले पहले से लाहूर में मजूद थे और अपने वक्त के वली कामेल थे इसलिए हजरत अली हजवेरी ने मुर्शिद का हुकम सुन का द्रियाफ्ट किया कि फिरो मुर्शिद वहां तो हजरत हुसान ज़न जानी रामतुलाले मजूद हैं वो कुतब अक्ताब हैं मेरी वहां क्या जरूरत है तो हजरत अबुल फदल बिन असन खसली ने फरमाया कि मैं तुम्ही दिली और उसे लाहूर रवाना कर रहा हूं कि महां तुम्हारी जरूरत है चुनाचे आपके मुर्शिद के हुकम की तामील में लाहूर रवाना हो गए हुल्तान मसूच की हिंदोस्तान से बापसी के एक साल बाद यानी चार से कतीस हिजरी में हजरत मखदूम अली हजवेरी रामतुला अले हिंदोस्तान सच्रीफ लाए और लाहूर में मुकीम हुए आपकी तबलीग से जो लोग मसल्मान हुए उनमें शेख हिंदी का नाम खास तर पर काबले दिख रहे हैं लिख लाहूर और दीगर कुतम में अली मखदूम अजवेरी के समानियात के मुतलिक लिखा है कि हजरत के दम कदम से एले पंजाब और बिलकसूस एले लाहूर को ब इसलाम की लाजवाल दौलत और नहमत मुझसर हुई हजरत मखदूम अली अजवेरी लोग में से नहीं थे जिनका इल्म फिर उनकी जाद तक महदूत रहता ना उन लोगों में से थे जो अपने इल्म का दर्याद जिर्व मतना जिरुश दो हिजाद पर बैट कर वास अकते हैं बलके आपने उन लोगों में से थे जिनका दोरे कलम उनके इल्म को सीने कर्टास पर मुंसकिल करके आने वे वाली नसलों के लिए मैभूत कर देता है मौनियात कजब असरार मज़ूर हैं कजब माजूब हज़रत अली हजवेरी की साथवी तथनिव है और मजभी लिटरेचर में इस पहे की बहुत कम किताबें होंगी ये थे हज़रत मखदूम अली हजवेरी की सची कहानी अलाथ ताला हम सब काम यहनाते रोख बस दो